आज मैं कमाक्षी सिंग आपको सुनाऊंगी हरी शंकर परसाई द्वारा लिखे ते क्व्यंग युक्की पीडा का सामना मैंने एक अख़बार में शिवशंकर की तारिफ छपवा दी सुबा अख़बार निकला था लगबग दस बजे में शिवशंकर के घर की तरफ चल पड़ा जगनात काका अपनी जगा पर बैठे थे पूछा कहा जा रहे हो मैंने कहा शिवशंकर से मिलने वह बोले वह इस दुनिया में अब नहीं मिलेगा उससे मिलने दूसरी दुनिया में जाने की तुम्हारी तैयारी मुझे नहीं दीखती मैंने कहा तु क्या शिवशंकर हाँ वह अभी घंटे भर पहले मर गया कैसे कैसे मर गया तुमने जो उसकी तारीफ आज के अख़वार में छपवाई है उसने उसके प्राण ले लिये मैं अगर सरकार में कहीं कुछ होता तो तुम्हें हत्या के जुर्ब में अभी गिरिफ्तार कर लेता मैंने कहा काका मुझे आपकी बात बिल्कु समझ में नहीं आती आखे तारीफ से आदमी कैसे मर जाएगा काका ने बताया चप गया और वहीं गिर पड़ा थोड़ी देर बाद उसके प्राण निकल गए मैंने कहा पर चपी तो उसकी तारीफ थी काका ने कहा उसे क्या मालूम तुमने उसे पहले बताया तो होगा नहीं वह समझा कि जिस बात के चपने से वह डर रहा था वह चप गई देखो जमाना इतना खराब आ गया है कि बिना पहले सूचित किये किसी की तारीव भी नहीं करनी चाहिए किसी पर दया करनी है तो बता कर करो उपकार कर रहे हो तो पहले बता दो कि मैं तुम्हारा उपकार कर रहा हूँ मुझे दुख हुआ उसकी बीवी बच्चों का अब क्या होगा मैंने अपनी चिंता प्रकट की तो काका हसे हाँ तुम बड़े भोले हो बीवी बच्चों के तो शुब दिन अब आये है वे शिव शंकर घूस और सरकारी पैसा खाकर काफी बड़ी जायदाद और नकट छोड़ गया है बीवी बच्चे अब बेखटके उसका उपयोग कर सकते हैं अगर वे जिन्दा रहता तो हमेशा डर बना रहता है कि न जाने कब पकड़ा जाए और संपत्ती जब्त हो जाए मरे आदमी की कोई जाच नहीं करता ब्रस्टाचारी अगर जल्दी मर जाए तो परिवार को बड़ी सुविधा होती है तीसरे पहर शिवशंकर की अंतेस्टी से लोटा मन खिन्न था एक पत्री का पल्टी तो उसमें सतेंद्र की एक कविता मिली उसे पढ़ा तो मन और बैठ किया सतेंद्र हमारा बड़ा प्रतिस्ठित कवी है उसकी कविताओं और कहानियों में बड़ी पीड़ा है हर कविता और कहानी में वे कहता है जिंदगी की कमर तूट गई है दर्द ने हमें दबा रखा है जीवन अर्थीन भोज है हम मरना चाहते हैं मुझे उसके बारे में चिंता होने लगी कहीं वे कुछ कर ना बैठे सोचा कॉफी हाउस में वे मिल जाएगा उससे उसकी तकलीफ पूछू और उसे बचाने की कोशिश करू चोराहे पर आया तो सामने से त्रिवेदी आते दिखे मुझे डर लगा कि ये दो तीन घंटे मुझे रोक लेंगे मगर उनके साफ कपड़े देखकर मेरा भै जाता रहा त्रिवेदी जब साफ कपड़े पहनते होते हैं तब वे किसी सेक्रेटरी या मंत्री से मिलने जाते होते हैं तब वे आपचारिक दुआ सलाम करके छोड़ देते हैं मगर गंदे कपड़ों में त्रिवेदी फूर्सत में होते हैं और दो तीन घंटे रोक कर बाते करते हैं कभी मैंने सोचा था कि इनके कपड़े मैं धो दिया करूँ जिससे यह हमेशा बड़ों से मिलने जाया करें और हमारा वक्त न लें पर डर यह है कि जब मैं कपड़े धोने इनके घर जाओंगा तब तो यह गंदे कपड़ों में होंगे और पकड़ कर बिठा लेंगे त्रिवेदी साहित्य की लिफ्ट में चड़कर बटन दबाकर सरकारी नौकरी की उची मंजिल पर पहुँच गये हैं साहित्य उनसे छूट गया है क्योंकि साहित्य का काम अच्छी दुकान या अच्छी नौकरी लगने तक ही होता है पर पिछले दस सालों में मैं उनकी गलानी का साक्षी हूँ उन्हें बराबर लगता रहता है कि उनकी जिंदगी बरबाद हो रही है जब वे मुझे मिलते हैं जिंदगी बरबाद होने का रोना रोते हैं आज समय कम था इसले संचेप में अपना दुखडा रोने लगे यार हमारी तो लाइफ ही बरबाद हो गई सरकारी नौकरी ने सारी प्रतिभा खाली सहित्य सेवा की क्या-क्या उमंगे मन में थी पर घरी रह गई जब हमने तरंग के प्रती कविता लिखी थी तब रचनात्मक शक्ती चरम बिंदू पर थी पर फिर इस कोलू में जुद गए हिंदी ने हमसे क्या-क्या उमें देखी थी ऐसी आत्मगलानी होती है कि मर जाने को जी चाहता है मगर अब तै कर लिया है बस सिर्फ एक साल नौकरी और करूँगा फिर सब छोड़ कर साहित्य सादना करूँगा चाहे भूखा रह लूँ बस मुझे एक साल और दो मैंने उसे एक साल और दिया दस सालों से एक एक साल दे रहा हो हर साल में नौकरी छोड़ने की घोशना करते है मैंने कहा त्रिवेदी जी साहित्य रचना चाहे आप ना करते हो पर लोग आपको भूले नहीं है आपके माथहत कर्मचारी आपकी प्रतिबा पर लेख लिखते ही रहते है और अभी आपके महकमे की क्लास फोर कर्मचारी ने जो साहित्य समीती बनाई है उसका उद्घाटन भी तो आपसे ही कराया था त्रिवेदी खुश हुए बोले अरे भाई हिंदी माता बड़ी उदार है अपने नालायक बेटे को भी नहीं भूलती उन्होंने कॉलर ठीक किया मैंने पूछा इस वक्त कहां जा रहे हैं जवाब दिया सेक्रेटरी से मिलने जा रहा हूँ तीन महिने से प्रमोशन रुका पड़ा है मैंने कहा अभी तो आप कह रहे थे कि नौकरीम ने जिन्दीगी बरबाद हो रही है और अब तरक्की की कोशिश करने जा रहे है मैं बोले अरे यार अब जिन्दीगी बरबाद ही होनी है तो उसे प्रमोशन पर बरबाद क्यों न किया जाए मैं प्रमोशन पर जिन्दीगी बरबाद करने चल दिये और मैं सतेंद्र की खोज में कॉफी हाउस पहुचा कॉफी हाउस में घुसते ही सामने की टेबल पर जो देखा उससे थोड़ी देड़ तो में चकरा गया हमारे वयोवरद आदर्निय लेखक आचारे महंतजी बैठे थे वे कॉफी हाउस में कभी नहीं आये थे वे इसे अभारतिय मानते रहे थंडाई की दुकान में जाते वे भारतिय है उनके कॉफी हाउस में होने से ज़्यादा अच्रच में डालने वाली उनकी सज्जा थी वे अपने पोते कानिक कर पहने थे उपर रंग बिरंगी तस्वीरों वाली कमीज हाथ में उनके एक जुन-जुना था और वे एक चॉकलेट चूस रहे थे मेरे होश लोटे तो मैंने कहा अरे अचारे जी आप यहां और ऐसे मैं उनके चरण छुने आगे जुका चरण सपर्ष करवाना उनका खास चौक था ठंड में वे पूरा शरीर कंबल में ढख लेते थे पर पैर बाहर रखे बैठे रहते थे जिससे भक्तों को सुभीता हो उन्होंने मुझे रुका अडे अडे यह क्या कड़ते हो मैं पुड़ नहीं हूँ बच्चा हूँ मुझे आशिरवाद दो मैं तो उद्यमान हूँ उन्होंने जुन-जुना बजाया और कहा हमें चौकलेट खिलाओ मुझे लगा कि आशारे जी पागल हो गए है मैंने कहा मगर यह क्या हो गया है आपको किसी नए लेखक ने कुछ खिला तो नहीं दिया वे बोले नहीं मैं अपनी मर्जी से ही बालक हो गया हूँ देखता हूँ कि इस जमाने में नए का बोल बाला है तो मैं भी नया बन गया तुमसे भी छोटा बन गया मैं जुन-जुना बजाता हूँ चौकलेट खाता हूँ यानि नए से भी नया और मॉडन भी हो गया हूँ या शर्ट देखो नंगी औरतों की तस्वीरे चपी है और लिखा है लव मी लव मी लव मी मैं उन्हें हैरत से देखता रहा और वे बच्ची की तरह बोले अंकल हमें चौकलेट किलाओ न मैंने कहा आचारे जी यह तो ठीक है पर लिखने के बारे में क्या कर रहे है उन्होंने कहा लिख भी नया रहा हूँ जो लिख चुका हूँ उसे फिर से लिख रहा हूँ मगर हिज्जी और वाक के विनास की गलतियां करता जाता हूँ वे नया हो जाता है थोड़ी देर उनके पास बैठकर मैं कोने की टेबल पर बैठे सतेंद्र के पास पहुँचा मैंने कहा वह तो एक वयोवरद कवी हिमनजी बैठे है उन्हें जानते हो ना सतेंद्र ने कहा कौन कवी कवी तो हम से पहले कोई हुआ ही नहीं कवीता तो मुझसे आरंभ होती है मैंने कहा पहले कोई कवी नहीं हुआ तुलसिदास, सूर्दास, कालिदास ये भी नहीं सतेंद्र बोला ये कवी कहा थे जब मुझसे पहले कवीता लिखी ही नहीं गई तो कवी कैसे हो जाएंगे उसने कॉफी का आखरी घूट लिया और प्याला सरका दिया मुझसे कहा क्या आप मुझे कॉफी पिलाने आए हैं मैंने कहा यहां तो किसी और कारण से था पर काफी तुम्हें पिला दूँगा मैंने कॉफी ओर्डर दिया मैंने कहा आपकी रिचनाएं में पढ़ता रहता हूँ उनमें बड़ी पीड़ा है लगता है आपके मन में दर्द जम कर बैठ गया है क्या तकलीफ है आपको उसमें चैतन ने आ गया सिगरेट मेकतर बोला यह युग की पीड़ा है अपने जमाने का सारा दर्द हम पी रहे हैं वही जहर बन कर हमारी रचनाओं में आता है मैंने पूछा युग की पीड़ा की शिकायत आपको कब से है उन्होंने का है यह 15-16 साल की उम्र से है पर पेट में जब बड़ा दर्द रहता था यह 3-4 साल चला फिर इलाज से अच्छा हो गया मैंने का है यानि उस वक्त युग तुमारे पेट में था वह बोला हां मगर उसके बाद युग की पीड़ा मेरे भीतर फैलने लगी आत्मा में आ गई उंगलियों के पोरों तक पहुँच गई फिर बैंक अकाउंट में फैली फिर फरनीचर में कपड़ों में बेडरूम में अब जीवन अर्थ हीन है संसार ही अर्थीन हो गया है किसी चीज में कोई अर्थ नहीं रह गया मैंने कहा तो क्या मर जानी की तव्यत होती है वह बूला हां लेकिन मृत्यू भी तो अर्थीन है इसलिए उसे भी नहीं सुईकारा जाता हम कुछ सुईकार नहीं कर सकते इसी समय दो खूबसूरत बच्चों को लेकर एक दमपती भीतर आया और एक टेबल पर जाकर बैट किया माता पिता बच्चों को प्यार करने लगे सतेंद्र उन्हें देखता रहा और उसके चहरे पर घ्रणा आ गई कहने लगा देखो कितने उल्लू हैं अपने बच्चे को प्यार करते हैं बेवकूफ वे उन्हें देखता रहा बड़े दर्द से बोला मैं निपट अकेला हूँ मैंने पुछा अकेले क्यूं हो उसने कहा क्योंकि मैं किसी से मिलता जुलता नहीं हूँ सबको मेरे पास आना चाहिए वे नहीं आते तो मैं अकेला हूँ कॉफी आ गई हम कॉफी पीते हुए बाते करने लगे मैंने कहा भाई सतेंद्र जी मुझे अभी आपकी पीडा का रहस्य समझ में नहीं आया उसने खीज कर मेरी तरफ देखा बोला तुम्हें क्या पीडा नहीं दीखती क्या इस यूग में संकट में से तुम अनभिग्य हो मैंने कहा मुझे कुछ पीडा और संकट तो दिखते हैं सत्र साल बाद भी देश भूका और नंगा है चोटे चोटे बच्चे होटलों में काम करते हैं नाबालिक लड़कियां पेट भरने को चकलों पे बैठी है दहेश के कारण लड़कियां बिनव्याही सूख जाती है हर तरफ लूट खसोट है साधरन आदमी का कई तरफ से खून चूसा जा रहा है और कोई बचाव का रास्ता नजर नहीं आता उधर युद्ध का संकट है यह सब तो मेरी समझ में भी आ जाता है यही क्या युग की पीड़ा है यही तुमारे दर्द और संकट की अनुभूती का उत्स है सतेंद्र ने मेरी तर्व देखा जैसे मैं कोई बच्चा हूँ बोला आप बहुत ना समझ है युग की पीड़ा अपने भीतर से उपजदी है जमाने का मेरे प्रती जो करतव यह है वह जब नहीं करता तब घोर पीड़ा होती है देखो सुबह से मुझे तीन कप काफी अपने पैसे से पीनी पड़ी है मुझे पीड़ा नहीं होगी मुझे कुल आठ सु रुपे तनक्वा मिलती है और उस नरेंद्र को एक हजार रुपे प्रतमेश के अभी अभी बारा सु रुपे हुए है मुझे रात भर इस पीड़ा से नीन नहीं आती सुरेश के पास कार हो गई मालूमें आपको और मैं टेक्सी लेता हूँ मैं इतना बड़ा लेखक हूँ यहाँ तीन गर्ल्स कॉलेज है उनकी सारी लड़कियों को मेरे इर्द गिर्द होना चाहिए कि नहीं मगर कोई नहीं आती इस असंस्कृत समाज में दम घुटता है मेरा और आप पूसते हैं यह पीड़ा कहां से आती है हम इस सारे जहर को पीते जाते हैं दुनिया अर्थ हीन हो गई है और लोग कहते हैं कि खाते पीते हैं शादी ब्यार रचाते हैं बच्चे पैदा करते हैं और बच्चो को प्यार करते हैं सबके सब गवार जण और समवेदन हीन है सतेंदर बहुत क्रोध में आ गया था उसने एक घुट में सारी कौफे निगली और कब जोर से पठक दिया उसके मूड को देखकर ऐसा लगता था जैसे वै अभी जाकर रेल गाड़ी के सामने गिर जाएगा मैंने उसे शांत करने की कोशेश की कहा बंदू जादा मत घुटो कहीं पेट का दर्द फिर न उभर जाए मुझे बताओ मैं तुमारे लिए क्या कर सकता हूं वै बोला आप मेरे लिए कुछ नहीं कर सकते आप जाएए मुझे अकेला छोड़ दीजे मैं आपसे घ्रणा करता हूं मैं उठ लिया अचारे हेमंत के पास से निकला तो उन्होंने पूछा क्यों शाहब हमारे उन अंकल को क्या हो गया मैंने कहा वे युक की पीड़ा से तरस्त है हेमंत ची ने कहा हमारे जमाने में ये बिमारी नहीं थी बड़ा प्राण लेवा रोग है दूसरे महायुद्धे के बाद दुनिया में फैला है हेमंत ची फुगा फुलाने लगे और मैं कॉफी हाउस से बाहर आ गया दन्यवाद